हाय फ्रेंड्स, सिविल और क्रिमिनल केस पर सुप्रीम कोर्ट का बहुत बड़ा फैसला आ चुका है। एक बड़े बदलाव की दस्तक फिर से सुप्रीम कोर्ट ने दे दी है। 2018 में एशियन रीसर्फिंग वर्सेस सीबीआई के केस में सुप्रीम कोर्ट के तीन जजेस की बेंच ने यह फैसला लिया था कि जितने भी stayorder हैं वो छह महीने की अवधि तक ही वैलिड हैं, उसी समय सीमा तक वो वैलिड हैं। अगर किसी को वो एक्सटेंड करना है तो उसे फिर से स्टे की एप्लीकेशन लगानी होगी। ये बहुत महत्वपूर्ण निर्णय था और ये निर्णय सिविल, क्रिमिनल सभी मामलों में एप्लीकेबल थे, लागू हो रहे थे। stayorder के बाद नीचे की कार्रवाई रुक जाती थी और लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने ये कह दिया 2018 में कि ये सिर्फ छह महीने तक ही वैलिड है। छह महीने के बाद फिर से स्टे एप्लीकेशन लगानी होगी, फिर से ऑर्डर लेना होगा, नहीं तो नीचे की कार्रवाई चलने लगेगी। सुप्रीम कोर्ट की तरफ से एक डायरेक्शन पास किया गया निचली अदालतों को, ट्रायल कोर्ट्स को, कि अगर कोई भी स्टे का ऑर्डर उनके पास आता है हाई कोर्ट से तो उसे छह महीने तक ही मान्यता मिली हुई है। स्वतः ट्रायल कोर्ट छह महीने के बाद अगर कोई नया ऑर्डर नहीं मिलता तो कार्रवाई शुरू कर दे, यहां तक डायरेक्शन दे दिया गया था। हाई कोर्ट में इतनी एप्लीकेशंस लग गई कि जिन केसेस में छह महीने की समय सीमा खत्म हो रही थी वहां पार्टियां हाई कोर्ट पहुंच रही थी फिर से स्टे लेने के लिए, अलाउ कराने के लिए। इसकी वजह से हाई कोर्ट में बहुत से मामले और एप्लीकेशंस लगने लगी। ऐसी सिचुएशन जब हाई कोर्ट में है तो इस तरीके से छह महीने में किसी मुकदमे का स्टे खारिज कर देना या ऑटोमेटिक खारिज हो जाना, ये डायरेक्शन सही नहीं है। ये बातें भी कही गई। सुप्रीम कोर्ट ने बड़े साफ शब्दों में कहा है कि कानून को प्रैक्टिकल होना होगा, एक व्यवहारिक नजरिए से चीजों को देखने की जरूरत है। दूसरी पार्टी को सिर्फ इनएक्टिव होना है, टाइम पास करना है और स्टे खारिज हो जाएगा। दूसरी पार्टी की गलती की वजह से या कोर्ट में उसकी सुनवाई लेट तक चली नहीं हो रही है, मैटर लिस्ट नहीं हो रहा, तो स्टे खारिज हो जाएगा। ऐसी वजह से स्टे खारिज होना, इसमें स्टे जिसे मिला हुआ है उसकी गलती नहीं है, तो विदाउट his और हर फॉल्ट वो सफरर हो रहा है, ये बातें भी कही गई। ट्रायल कोर्ट अगर कुछ कार्रवाई कर रही है तो उसमें अगर हाई कोर्ट ने स्टे ग्रांट कर दिया तो नीचे की कार्रवाई रुक जाती है। अब जब तक हाई कोर्ट उस पर फैसला नहीं देती, निचली अदालत अपनी कार्रवाई नहीं करेगी। ये है स्टे, एक स्पीकिंग ऑर्डर, एक तर्क के साथ बोलता हुआ ऑर्डर, मींस लॉजिक रीजनिंग वाले ऑर्डर के साथ स्टे दिया जाता है और वो छह महीने में वो स्टे खारिज हो जाएगा बिना किसी रीजन लॉजिक, सिर्फ मैकेनिकल तरीके से कि छह महीने हो गए तो ऑर्डर खारिज। अब फिर से अप्लाई करो, फिर से स्टे लेने के लिए एप्लीकेशन लगेगी, फिर सुनवाई होगी, फिर बहस होगी, फिर कोई स्पीकिंग ऑर्डर पास होगा चीजों को देखने के बाद। तो सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा कि यह ठीक नहीं है, एक स्पीकिंग ऑर्डर का खारिज होना स्पीकिंग ऑर्डर के द्वारा ही संभव है।
मैकेनिकल तरीके से कि किसी भी केस में छह महीने में खारिज हो जाएगा, ये गलत है, ये तरीका गलत है। मतलब जल्दी न्याय करने के चक्कर में न्याय को ही खत्म ना कर दिया जाए, और यही कोशिश की गई है 2018 के सुप्रीम कोर्ट के उस निर्णय में। ये हाल में सुप्रीम कोर्ट ने स्टे के सिक्स मंथ्स की वैलिडिटी को खत्म करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने ये महत्वपूर्ण बातें कही हैं। 2018 का निर्णय न्याय को जल्द देने के चक्कर में न्याय को ही खत्म करने का प्रयास है। दोस्तों, बड़ा इंपॉर्टेंट डिसीजन है ये। High court bar association of Allahabad versus state of UP के केस में सुप्रीम कोर्ट ने ये बहुत इंपॉर्टेंट निर्णय दिया है। पांच जजेस की बेंच ने इस पे निर्णय दिया है और उन पांच जजेस में chief justice D Y Chandrachud भी शामिल हैं। छह महीने की वैलिडिटी के जो डायरेक्शन 2018 के जजमेंट में दिए गए थे उसको खारिज कर दिया है। अब कोई भी स्टे एप्लीकेशन जब तक वो खारिज नहीं किया जाता हाई कोर्ट के द्वारा या सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, वो स्टे एप्लीकेशन कंटिन्यू रहेगा। ऑटोमेटिक खत्म होने के जो प्रावधान किए गए थे उसको हटा दिया गया है। बड़ा इंपॉर्टेंट निर्णय है जिसका फर्क क्रिमिनल, सिविल, ट्राइब्यूनल सारे मामलों में पड़ने वाला है। तो इस इंफॉर्मेशन को आप तक पहुंचाना बहुत जरूरी था। मैं अगली वीडियो में फिर मिलूंगा। मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर दें। Bye bye.